आईटीबीपी के कारिक्रम में अमिट्ष्वाह का बयान आईटीबीपी के आवासी और गैर आवासी परिसर के उठाटन सम्हारों में बोले ग्रिमत के अमिट्ष्वाह कहा भारत च्रीन सीवा के चुटता लगी हमारी कोई एक इंच जमीन भी नहीं ले सकता गोजर पर आईटीबीपी के जवान तेनाथ है आईटीबीपी के जवान है तो चिनता लगी है उन्होंने ये चीज का वहां पर जिख्यों कि अपस्टिए में कोई एक इंच जमीन भी नहीं ले सकता ये सरकार इस बात को लेकर उनकी तैनाथी के बाद में आश्वस्त है क्योंकि अगर वो वहाँ पर तैनाथ है तो ये मान कर चले कि वहाँ पर भारत की कोई एक इंच जमीन भी नहीं ले सकता ये तमाम बाते उन्होंने अपने बयान में और ये काफी खास क्योंकि उत्साहा वर्धन ये बयान और आने वाले दिनों में भी चुकि वहाँ पर जवान लगातार पेट्रोलिंग करते हैं राउंड अग्लॉक वहाँ पर घूम कर क्योंकि चीन के रास्ते बार-बार इसी हमाकत होती रहती है जवानों की भी ड्यूटी और ज़ादा कड़ी और और ज़ादा टास्क फुल हो जाती है इटीबीप के जवान है तो चिंता नहीं कहना है केंद्रिक्रमित्रिया मिट्शाह का मैं बहुत डीटिल बताना नहीं चाहता परन्तु मैं इतना जरूर कहना चाहता हूँ आईटीबीप सभी सीएपीएप्स में सबसे दुर्गम छेत्र में काम करने वाला हमारा सुरक्सा बल है हम कल्पना ही नहीं कर सकते हैं कि माइनस 42 डिग्री टेंपरेचर के अंदर देश की सिमाओं की सुरक्सा करना कितना ध्रड मनोबल और उत्कुष्ट देश भक्ती होती है तब ही हो सकता है और मैं हमेशा सुनिश्चित होता हूँ लेश मात्र भी चिन्ता नहीं होती है भारत चिन सिमा की जब हमें मालूम होता है कि मेरे आईटीबीपी का जवान गहां घस्त लगा रहा है या वहां कैम करकर ठेरा है किसी की मजाल नहीं है कि भारत की एक इंच जमीन का भी अतिक्रमन वो कर पाए